सोना चांदी ना मांगू ना मांगू हीरे मोती। सोना चांदी ना मांगू ना मांगू हीरे मोती। अंधेरों में भटक रहा हूँ, मांगू तेरी ज्योति। मुझे कर दे Roshan तू, मुझे कर दे Roshan तू, मुझे कर दे Roshan तू, मुझे कर दे Roshan तू।
बाप, बेटे, रूहुल कुदुस के नाम में आमीन। मसीह Yesu में मेरे अजीज़ों, एक बार फिर मैं Pastor Roshan Lal आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और आज मैं उस अपनी कंटिन्यूएशन को जो मैंने अमाल की किताब के बारे में आपके साथ स्टडी शुरू की थी और फिर बीच में से छोड़ना पड़ा मुझे और सात वीक मैंने कुछ और आपको टीचिंग्स दी थी। तो अब मैं दोबारा से आपके साथ मिलकर हाजिर हूँ ताकि अमाल की किताब की इस स्टडी को हम जारी रख सकें। जी हाँ, ये एक मुताले सरसरी मुताला है और इसकी कोई डीप स्टडी नहीं है, इसलिए मैं वर्स बाय वर्स तो नहीं जाता, लेकिन जितना भी जाएँगे हम खुदा उनके कलाम को और जानने की कोशिश करेंगे। सो अजीज़ों, इस वक्त जहाँ से हमने छोड़ा था वहीं से सिलसिला शुरू करते हैं। उससे पहले आइए हम खुदावंद के हजूर झुकें। कुदूस कुदूस आसमानी बाप, तू जो था, जो है, जो आने वाला है, तेरा शुक्र अदा करते हैं तेरे इस जिंदा कलाम के लिए जो तूने अपने बंदों के ज़रिए से बख्श दिया, अपने पाक रूह के ज़रिए से लिखवाया और तेरे बंदों ने लिख के हमारे लिए छोड़ा ताकि हम अपनी ज़िंदगियों को तेरी मर्ज़ी के मुताबिक बना सकें। पाक रूह इस वक्त तेरी हुजूरी में झुक के तेरे नाम को मुबारक कहते हैं, तेरे नाम को ऊंचा करते हैं, क्योंकि तू भला है, तेरी शफ़क़त अबदी, तेरी वफादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। खुदावंद तेरी भलाइयों को जानने के लिए आज जब हम इस कलाम को खोलें तो खुदावंद मैं तुझसे इल्तमास करता हूँ कि अपने पाक रूह को भेज दे जो मुझे सिखाए, मुझसे बात करे और फिर मेरे ज़रिए से खुदावंद तेरा पाक रूह हम कलाम हो। और जितने लोग आज सुनने के लिए बैठे हैं, देखने के लिए बैठे हैं, वो सब बरकत पाएं और तुझ में आगे बढ़ें, Yesu मसीह नासरी के नाम से, आमीन।
मैं जेसी वर्ल्ड टेलीविज़न का शुक्रगुजार हूँ कि उसने मेरी पिछली जो सीरीज़ थी उसको मुकम्मल किया और उसमें जो खुदा को जानने और पहचानने के हवाले से बातचीत की थी, उसके लिए मैं उसका शुक्रिया अदा करता हूँ और भाई आरिफ का और उनकी सारी टीम का। और अब जब हम अमाल की किताब को फिर दोबारा से ज्वाइन करते हैं तो उम्मीद करता हूँ कि भाई इससे उसी कंटिन्यूटी में ले आएंगे। तो आइए हम खुदा के कलाम में से अमाल की किताब और उसके नौ बाब पर चलते हैं, क्योंकि हमने अमाल आठ बाब में फिलिपस के उस वाक़ये के आखिरी मैसेज सुना था जिसमें हमने देखा था कि कैसे खुदा ने फिलिपस को हबशी खोजा के लिए इस्तेमाल किया। तो नौवें बाब में उसकी पहली तीन आयतें मैं पहले आपके सामने पढ़ूंगा। और साउल जो अभी तक खुदावंद के शागिर्दों के धमकाने और कत्ल करने की धुन में था, सरदार काहिन के पास गया और उससे दमिश्क के इबादत खाना के लिए इस मजमून के ख़त मांगे कि जिनको वो इस तरीक पर पाए, ख्वाह मर्द ख्वाह औरत, उनको बांध कर यरूशलेम लाए। सो जी हाँ, पहली दो आयतें मैंने आपके सामने पढ़ी है, तीसरी से आगे फिर पढ़ते जाएंगे आहिस्ता आहिस्ता। सो मेरे अजीज़ भाई और बहनों, मैं एक बार फिर आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने सब्र के साथ मुझे मौका दिया कि मैं उस सीरीज़ को मुकम्मल कर सकूँ। अब हम वापस इस बाइबल स्टडी पर आगे हैं और खुदा उनके नाम को जलाल देते हुए मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ कि आज हम साउल यानी पौलुस के बारे में जानने की कोशिश करने जा रहे हैं। जी हाँ, सो अजीज़ो, आप और मैं इब्तिदाई कलीसिया में पौलुस रसूल यानी साउल की तब्दीली से तो वाकिफ़ हैं कि कैसे खुदावंद Yesu ने उसे अपने पास बुलाया, मगर आज हम पौलुस रसूल की तब्दीली से पहले जो पौलुस रसूल जो साउल था उसको जानने की कोशिश करेंगे, फिर हम आगे बढ़ेंगे। सो लफ्ज़ पौलुस जो है वो तब्दीली के बाद का नाम है, उससे पहले उसका नाम साउल था, जिसके तीन मतलब हैं। पहला मतलब है कर्ज मांगा गया। जी हाँ, साउल का मतलब है कर्ज मा, उधार मांगा गया, दिया गया, बी गिवन।
और कब्र, यानी जो दफनाया गया, कब्र इसका मतलब भी है। और जो आखिरी मतलब है जो हमारे कलाम के इस हिस्से में ज़्यादा असरअंदाज जो नाम का मतलब हो रहा है वो है तबाह करने वाला। जी हाँ। सो हम तमाम दूसरे नामों को छोड़कर बाइबल में से पहले इस नाम के बारे में थोड़ी सी मालूमात ले लें। सबसे पहले पैदाइश की किताब में हम पौलुस यानी सॉरी साउल का जिक्र पाते हैं। जी हाँ, उससे पहले कहीं साउल का नाम इस्तेमाल नहीं हुआ। पैदाइश की किताब और उसके 36 बाब की 37 और 38 आयत में साउल का नाम मिलता है। और साउल जो था वो बनी Yesu था, Yesu की जो औलाद है उसमें से था और बादशाह था। उसकी नस्ल में से जो लोग थे उनमें से एक वो बादशाह था। और उसके बाद फिर जब दोबारा उसका जिक्र आता है बाइबल में साउल के नाम का, तो वो फिर आता है पहला सैमुअल और उसके 9 बाब और 10 बाब में, जहाँ खुदा साउल को बादशाह होने के लिए जो, अ, कैस कहलाता था उसके वो यहाँ, अ, साउल को वो जो है, अ, एक बादशाह होने के लिए खुदा चुनता है। और सैमुअल नबी जाके तेल की कुप्पी लेके उसके सर पर उंडेलता और उसे मसा करता है, क्योंकि बनी इसराइल ने खुदा से बादशाह मांगा था। तो ये जो है दो जगह हैं पुराने अहदनामे में, और इसीलिए जो हम इन दोनों नामों को देखते हैं तो हमें साउल एक बादशाह पुराने अहदनामा में नज़र आता है। और फिर तवारीख़ में भी उसका जिक्र मिलता है कि साउल बादशाह कैसा बादशाह था और क्या कुछ उसकी ज़िंदगी में हुआ। अज़ीज़ों, नए अहदनामे में इब्तिदाई कलीसिया को सताने वाला जो था या उसे तबाह व बर्बाद करने वाला जो शख्स था, उसका नाम भी साउल ही था। और ये वही साउल है जो जब स्तिफनुस को संगसार किया गया उस वक्त वो वहाँ बैठा था, जोश से भरा हुआ था, और जो संगसार करने वाले थे, जो गवाह थे, उनके कपड़ों की देखभाल के लिए बैठा हुआ था। सिर्फ यही नहीं बल्कि जब उसको संगसार कर चुके तो उसके बाद खुदा का कलाम हमें बताता है कि वो साउल के कत्ल पर राज़ी था। मैं आपके लिए पढ़ देता हूँ ये दो हवाले ताकि आपको पता रहे कि मैं क्या बात कर रहा हूँ। जी हाँ, अमाल की किताब और उसके छः बाब में हम देखते हैं कि जब स्टीफनस को गिरफ्तार कर लिया और उसे संगसार करने के लिए गए तो वह वहाँ पर लिखा हुआ है, इस पर उन्होंने बाज़ आदमियों को सिखा कर भेजा ताकि वो उसको जो है स्टीफनस को संगसार करें। ठीक है, तो जब वो उसे संगसार करने के लिए ले गए तो वहाँ हम हम देखते हैं स्टीफनस के संगसार के वक्त में वहाँ वो मौजूद है। जी हाँ अजीज़ों, यहाँ हम देखते हैं अमाल सात बाब और उसकी अठावन आयत, यहाँ लिखा हुआ है, और शहर से बाहर निकाल कर उसको संगसार करने लगे और गवाहों ने अपने कपड़े साउल नाम एक जवान के पास रख दिए। जी हाँ, ये जवान था, ठीक है। और उसके बाद उसकी जो साठ आयत है, आखिरी आयत, वहाँ लिखा है कि और <clears throat> जब स्टीफनस बड़ी आवाज़ से पुकार कर, ए खुदा इनके गुनाह इनके ज़िम्मे ना लगा, ये कहकर सो गया, तो आठ बाब की पहली आयत हमें बताती है, और साउल उसके कत्ल पर राज़ी था। जी हाँ, साउल उसके कत्ल पर राज़ी था। और फिर खुदा के कलाम में हमने सीखा पहले ही, तो वो सिर्फ यही नहीं बल्कि उसके बाद कलीसिया को सताने वालों में सबसे बड़ा और आगे बढ़ बढ़ के लोगों को तंग करने वाला था। जी हाँ, इसी आठ बाब की अगली आयत जब जब तीसरी आयत मैं आपके सामने पढ़ता हूँ, और साउल कलीसिया को इस तरह तबाह कर रहा था कि घर घर घुसकर और मर्दों और औरतों को घसीट कर कैद कराता था। जी हाँ, वो घर घर घुस के अपने मजहबी जुनून के साथ वो लोगों को कैद कराता था। वो अपने मज़हब के, जैसा कि आजकल भी हम देखते हैं बहुत सारे मज़ाहिब के लोग हैं जो मसीहों को तंग करना चाहते हैं, जो उनको दुख देना चाहते हैं, तो अक्सर उनमें आपको नौजवान और ऐसे मजहबी जुनूनी लोग नज़र आते हैं जो उनके लिए इंसानी ज़िंदगी की कोई कदर कीमत नहीं। और इसी तरह का जुनूनी जो था वो साउल था। और फिर इसी तरह से हम उसकी इस बात को जो उसके नाम का मतलब बनता है उसको भी उसकी ज़िंदगी में हम देख सकते हैं। जी हाँ, वो क्या करने वाला था? उसका जो आखिरी मतलब था मैंने आपको अभी बताया था, याद है? जी हाँ, वो तबाह करने वाला, उसके नाम का मतलब है तबाह करें, और वो कलीसिया को सचमुच तबाह कर रहा था, मर्दों और औरतों को घसीट कर घरों में से निकाल के कैद खाने में डालता था। और वो एक ऐसी मजहबी जुनूनी हालत में था जिस पर उसकी तरबियत हुई थी, और वो अपनी उस तरबियत पर अमल करने में बड़ा फ़ख्र महसूस करता था। और ये जो उसकी खुद अपना बयान है, जो उसका खुद बयान है, वो जब वो अग्रिप्पा बादशाह के सामने मसीही हो जाने के बाद जब वो पौलुस बन गया, जब वो अपना बयान वहाँ देता है तो वहाँ अमाल की छब्बीस बाब, अमाल की किताब छब्बीस बाब की चार आयत मैं आपके सामने चार और पाँच आयत पढ़ता हूँ। और वहाँ लिखा है, सब यहूदी जानते हैं, ये पौलुस रसूल के अपने बयान है, साउल के अपने मुंह की ज़बानी ये अल्फाज हैं। सब यहूदी जानते हैं कि अपनी कौम के दरमियान और यरूशलेम में शुरू जवानी से मेरा चाल चलन कैसा है रहा है, क्योंकि वो शुरू से मुझे जानते हैं, अगरचे अगर चाहें तो गवाह हो सकते हैं कि मैं फरीसी होकर अपने दीन के सबसे ज़्यादा पाबंदी मज़हब फ़िरका की तरह ज़िंदगी गुजारता था। जी हाँ, वो मजहबी था, वो शरीयत को जानने वाला था, वो शरीयत को बयान करने वाला था, और वो अपने फ़िरके में एक उस सारी तालीम के मुताबिक, उस शरीयत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने वाला है। और फिर वो <clears throat> अपने इसी बयान में आगे जाके नौ से ग्यारह आयत में उसने अग्रिप्पा बादशाह से ये भी कहा कि <clears throat> मैं, मैंने ये भी समझा था कि Yesu नासरी के नाम की तरह तरह से मुखालफत करना मुझ पर फ़र्ज़ है। जी हाँ, आज भी बहुत सारे मज़ाहिब में नौजवानों को, बच्चों को ये सिखाया जाता है कि वो Yesu के नाम की मुखालफत करें, और उसको भी यही कुछ सिखाया गया था। और वो, और वो जानता था इस बात को, और वो कहता है कि मैं, मुझ पर यह फ़र्ज़ था। जैसे आज भी नफ़रत करना फ़र्ज़ सिखाया जाता है लोगों को, तो वो इसी तरह का जुनूनी था वो। और अगली आयत में लिखा है, चुनाचे मैंने यरूशलेम में ऐसा ही किया और सरदार काहिनों की तरफ से अख्तियार पाकर बहुत से मुकद्दसों को कैद में डाला और जब वो कत्ल किए जाते थे तो मैं भी यही राय देता था। यानी क्योंकि वो शरीयत को जानने वाला था, इसलिए वो उस टीम में भी जाके बैठता था और उन पर जो फतवा दिया जाता था मजहबी लीडरों की तरह, उसमें भी वो शामिल होता था। <clears throat> और हर इबादत खाना में उन्हें सज़ा दिला दिला कर ज़बरदस्ती उनसे कुफर कहलवाता था, बल्कि उनकी मुखालफत में ऐसा दीवाना बना कि गैर शहरों में भी जाकर उन्हें सताता था। ये था साउल, ये था साउल अजीजो, और ये उसकी अपनी ज़बानी है। और इसको और अच्छी तरह से साउल जो है अपने आप को जो बयान करता है, जिसको उसको साउल को समझने के लिए हमें जो देखना है, वो हम उसको दोबारा से गलातियों के ख़त में भी देख सकते हैं। उसमें वो उसका इकरार करता है, वो कहता है कि मैं मैं इसका इकरार करता हूँ कि मैं कलीसिया को तबाह करने वाला था। अपने नाम साउल के मुताबिक वो कलीसिया को तबाह करने वाला था। और फिर फिलिपियों की कलीसिया को अपने ख़त में साउल ने अपने आप को यूँ बयान किया है। <coughs> एक्सक्यूज मी, फिलिपियों के ख़त में अपने आप को पौलुस, जो साउल ने अपने आप को इस तरह से बयान किया, देखिए ज़रा मेरे साथ मिलके, फिलिपियों तीन बाब पाँच और छः आयत। वो अपने आप को बहुत फ़ख्र से बताता है कि वो कौन था। आठवें दिन मेरा ख़तना हुआ, इसराइल की कौम और बिन्यामीन के कबीले का हूँ। ठीक है, इसराइल की कौम और बिन्यामीन के कबीले का हूँ, इब्रानियों का इब्रानी, शरीयत के एतबार से फरीसी हूँ। शरीयत के एतबार से कौन हूँ? फरीसी, जो शरीयत को मानने और पढ़ाने वाले लोग थे, जिनसे पूछा जाता था शरीयत के बारे में। जोश के एतबार से कलीसिया का सताने वाला और शरीयत के रास्तबाजी के एतबार से बेऐब था, यानी पूरी शरीयत पर अमल करने वाला था। लेकिन इसी वजह से ना सिर्फ वो अपने मज़हब पर पक्का चलने वाला और मज़हब की खातिर लोगों को मारने और उनको तंग करने और सताने के लिए हर वक्त तैयार रहने वाला था। ये है साउल। अजीज़ो, इसी नौजवान को जो शरीयत का आलम था, यानी फरीसी और दीवानगी की हद तक अपने मज़हब से प्यार करने वाला साउल कलीसिया को इस मजहबी जोश में सताने को, इसी मजहबी जोश से भरे हुए कलीसिया को सताने के लिए हम एक मिनट जरा, जरा।
यरूशलेम से बाहर निकला था कि दमिश्क जाए और दमिश्क के इबादत खानों से उन लोगों को जो मसीही तरीक पर चलते हैं उनको पाए और कैद करके बांध कर लाए। किस लिए? ताकि सरदार काहिन उन्हें सजा दे सके। मगर उसे पता नहीं था, वो जानता नहीं था कि उसके साथ क्या होने वाला है। बेशक वो अपने नाम के मुताबिक ठीक था, बेशक वो अपने मजहब के मुताबिक ठीक होगा, बेशक वो अपने शरीयत के लिहाज से वो ठीक कर रहा होगा, लेकिन वो जानता नहीं था कि उसके साथ क्या होने जा रहा है। जी हाँ अजीज़ों, जितने भी लोग मसीहों को सताते हैं उनको आज के इस सबक से अगर वो देख रहे हैं, सुन रहे हैं, सीखने को मिलेगा। आप ज़रूर अपने दोस्तों से इस बात को शेयर कीजिएगा और उनको बताइएगा, ख़ास तौर पे ऐसे लोग जो मसीही नहीं हैं और उनका जोश भरा है कि वो मसीहों को सताएं, उनके लिए ये मैसेज आज का बहुत सबक आमोज है। मगर रास्ते में हम देखते हैं कि उसका टाकरा, तीसरी आयत से मैं पढ़ता हूँ, जब वो सफ़र करते करते दमिश्क के नज़दीक पहुंचा तो ऐसा हुआ कि यकायक आसमान से एक नूर उसके गिरदा गिर्द चमका। जी हाँ अजीज़ों, जब नूर आता है तो अंधेरा दूर हो जाता है। जब नूर आता है तो जुल्मत दूर हो जाती है। जब नूर आता है तेरगी दूर हो जाती है। जी हाँ अजीज़ों, सो नूर के चमकने से उसकी जो दुनियावी आंखें थी, जो मजहबीपन था जिन आंखों में, जिन आंखों से वो अपने आप को मजहब की ऐनक लगा के देख रहा था, वो आंखें अंधी हो गई, वो बंद हो गई और उसकी रूहानी आंखें खुल गई, उसके रूहानी कान खुल गए। वो रोशनी इस कदर तेज थी कि उसकी आंखें, हालांकि उसके साथ और लोग भी थे, वो अंधे नहीं हुए क्योंकि वो उस नूर को देख नहीं पाए थे, सिर्फ वो आवाज सुन रहे थे। उस नूर को अगर कोई देख पाया तो वो साउल था और उसकी दुनियावी आंखें अंधी हो गईं और उसकी रूहानी आंखें खुल गईं। <clears throat> तो मैं आपके सामने इसे आगे पढ़ता हूँ, तीसरी आयत से मैंने आपके सामने पढ़ा, यह कि आसमान से एक नूर उसके गिरदा गिर्द चमका। अजीज़ों, मैं इससे पहले कि आगे बढ़ूँ, मुझे दिल में ये भी आ रही है बात कि खुदावंद Yesu ने फरमाया था, मैं दुनिया का नूर हूँ, मैं दुनिया का नूर हूँ, और नूर अंधेरे में चमकता है। जी हाँ जीजो, और वो नूर चमका और साउल उसको देख पाया और वो ज़मीन पर गिर पड़ा, यानी साउल ज़मीन पर गिर पड़ा और ये आवाज़ सुनी कि ए साउल, ए साउल, तू मुझे क्यों सताता है? उसने पूछा, ए खुदावंद तू कौन है? उसने कहा, मैं Yesu हूँ जिसे तूने सताया है। मगर उठ, शहर में जा और जो कुछ तुझे करना चाहिए वो तुझसे कहा जाएगा। जो आदमी उसके हमराह थे वह खा-, वो खामोश खड़े रहे, क्योंकि आवाज़ तो सुनते थे मगर किसी को देखते नहीं थे। जो बात अभी मैंने आपसे कही कि उस नूर को देखने के लिए सिर्फ साउल की आंखें खोली गई थी, दूसरों ने नहीं, किसी ने भी उस नूर को देखा, सिर्फ साउल ने उस नूर को देखा। आवाज सबने सुनी थी। आज भी बहुत सारे लोग हैं जो दुनिया में Yesu को नहीं जानते, <clears throat> उसकी आवाज़ तो सुनते हैं लेकिन उसकी नूर को देख नहीं पाते, क्योंकि उनकी रूहानी आंखें अब तक खोली नहीं गई हैं। और जब खुदा का मुकर्ररा वक्त आएगा, उनकी रूहानी आंखें खुलेंगी, वो Yesu को देख पाएंगे। मगर <clears throat> किसी को ना देखते थे। और साउल ज़मीन पर से उठा, लेकिन जब आंखें खोली तो उसको कुछ दिखाई ना दिया। जब उसने आंखें खोली तो उसे कुछ दिखाई ना दिया और लोग उसका हाथ पकड़कर दमिश्क में ले गए और वो तीन दिन तक ना देख सका और ना उसने खाया ना पिया। सो अजीजो, ये है खुदा के कलाम की वो बात जिसने साउल को, उसकी जिंदगी को बदल दिया। जी हाँ, खुदा के कलाम में हमने देखा है कि वो जिस्मानी आंखों से उस नूर को हम देख नहीं सकते। जिस्मानी आंखों से हम उस नूर को हम देख नहीं सकते, क्योंकि वो नूरों के नूर में रहता है। वो उस जगह रहता है जहां खुदा बाप खुद बैठा है, उसके दाहिने हाथ बैठा है। वहां फरिश्ते भी अपनी आंखों को ढांक के रखते हैं। और ऐसी जगह पर रहने वाला जब किसी पर जाहिर होगा तो दुनिया भी आंख से कैसे देख पाएगी? ऐसे ही जैसे कोह तूर पर जब खुदावंद का नूर, खुदावंद का जलाल मूसा के सामने से गुजरना था, तो खुदावंद ने, खुदा, खुदा ने उसे फरमाया था कि तू पहाड़ की ओर में खड़ा हो जाना, ताकि तू मुझे पीछे से मेरा जलाल को सिर्फ देख सके, क्योंकि तू मेरे सामने से तू मेरे, मेरे नूर का जो जलवा है उसे बर्दाश्त नहीं कर सकेगा। और खुदा नहीं चाहता था कि वो उस वक्त अंधा हो जाए, क्योंकि मूज़िस के अलावा उस वक्त वहाँ कोई ऐसा शख्स नहीं था जिसे खुदा कहता कि जा और उसकी आंखों को ठीक कर। जी हाँ अजीज़ों, तो इसलिए खुदा ने मोज़िस को जब अपना वो जलाल दिखाया तो उसके चेहरे पर वो नूर की रोशनी ऐसी थी कि लोग उसको देख नहीं पाते थे, और फिर उस मुंह पर कपड़ा मा-, डाल के चलता था। वही नूर जब पौलुस रसूल ने देखा तो उसकी आंखें जो थीं वो बिल्कुल कुछ उसे दिखाई नहीं देता था, और फिर लोग उसे पकड़कर ले गए। वो लोग जिन्होंने जिन जो लोग उसकी आवाज़ को सुन सके थे वो पौलुस रसूल को दमिश्क में ले गए। और फिर खुदा का कलाम हमें बताता है कि वो <clears throat> तीन दिन तक कुछ देख भी नहीं पाया और ना उसने कुछ खाया और ना उसने पाए, पिया। और खुदा का कलाम हमें फिर आगे बताता है कि <clears throat> कैसे खुदावंद ने रोया में एक आम मसीही को नज़र आकर, रोया में, हकीकत में नज़र आना और रोया में नज़र आना ये अलग-अलग बातें हैं। जी हाँ, बाज़ लोग जब कोई खुदा का खादम ये कहकर ब-, कलाम करता है, बताता है कि खुदा ने मुझसे ये कलाम किया, खुदा मुझ पर ज़ाहिर हुआ, तो हम एकदम से उसको रिजेक्ट कर देते हैं कि खुदा को कोई देख नहीं सकता। हम उसकी, उसको अपनी नज़रों में छोटा बना लेते हैं कि ये कैसे हो सकता है। लेकिन अजीज़ों, रोया में ये मुमकिन है क्योंकि खुदा का कलाम हमें बताता है। जी हाँ, रोया में खुदा ने हननिया के पास आकर उससे, जो कि एक शागिर्द था, उसके पास उस पर जाहिर हुआ और रोया में उससे कहा कि ए हननिया, उसने उससे कहा ए खुदावंद मैं हाजिर हूँ। खुदावंद ने उससे कहा उठ, उस कूचा में जा जो सीधा कहलाता है, और <clears throat> यहूदा के, अ, घर में साउल नाम तरसीसी को पूछ ले, क्योंकि देख वो दुआ कर रहा है।
अजीजो, हननिया का जिक्र हम बारह शागिर्द रसूलों में नहीं पाते, 120 की जो जमात थी उनमें भी नहीं कहीं नज़र आता, लेकिन वो उन लोगों में ज़रूर शामिल था जो Yesu के शागिर्द हो गए थे। पॉसिबली वो लोगों में, उन लोगों में से था जो तीन हज़ार ईमान लाए थे, जो सुनकर ईमान लाए थे, जिन्होंने यस, जिन्हें, जिन्होंने Yesu को नहीं देखा था, लेकिन रोया में Yesu उनके पास आया और उसे दिखाई दिया और उसे आकर कहा कि जा और साउल तरसीसी को पूछ, क्योंकि वो दुआ कर रहा है। जब रूहानी आंखें खुल गईं, दुनियावी आंखें बंद थीं, तो एक ही रास्ता था रूहानी दुनियावी आंखें खुला खोलने के लिए, और वो Yesu था। इसलिए तीन दिन तक पौलुस रसूल रोजे में था और दुआ कर रहा था। और खुदा के कलाम के मुताबिक जब हम इसको देखते हैं तो उसने हननिया ने डर कर जवाब दिया कि ए खुदावंद, मैंने बहुत से लोगों से शख्स का सुना है कि उसने यरूशलेम में तेरे मुकद्दसों के साथ कैसी कैसी बुराइयां की हैं, और यहाँ उसको सरदार काहिनों की तरफ से इख्तियार मिला है कि जो लोग तेरा नाम लेते हैं उनको सबको बांध के ले, बांध ले। मगर खुदावंद ने उससे कहा कि तू जा, क्योंकि ये कौमों, बादशाहों और बनी इसराइल पर मेरा नाम ज़ाहिर करने वाला मेरा चुना हुआ वसीला है। देखिए, वही सताने वाला साउल, वही तबाह करने वाला साउल, वही जो बर्बाद करने वाला साउल था, उसे खुदा ने चुन लिया। वो आया तो Yesu को मजीद सताने के लिए था, मगर क्या हो गया, उसने उसे ही अपना गवाह बना दिया, उसे ही अपना गवाह बना दिया। <clears throat> और मैं उसे ज-, जता दूंगा कि उसे मेरे नाम की खातिर किस कदर दुख उठाना पड़ेंगे। <clears throat> वो दुख देने वाला खुदा ने चुन लिया ताकि वो दुख उठाए, दुखों में से गुजरे। और खुदा ने कहा कि मैं उसे बता दूंगा, <clears throat> धोखे में नहीं रखूंगा। सो अजीजों, क्या हुआ? बस हननिया सत्रहवीं आयत से मैं पढ़ रहा हूं, स-, सत्रहवीं आयत से उन्नीसवीं आयत तक। बस हननिया जाकर उस घर में दाखिल हुआ और अपने हाथ उस पर रख कर कहा, यानी साउल पर उसने अपना हाथ रखे। सो जीजो, उसने उस पर हाथ रख कर कहा, ए भाई साउल, खुदावंद यानी Yesu जो तुझ पर उस राह में जिससे तू आया जाहिर हुआ था, उसी ने मुझे भेजा है कि तू बीनाई पाए। मैं अपने अख्तियार से नहीं आया हूं, मुझे Yesu ने भेजा है कि तू बीना हो जाए, तेरी आंखें खुल जाएं और रूहुल कुदुस से भर जाए, और रूहुल कुदुस से भर जाए। और फौरन उसकी आंखों से छिलके से गिरे और वो बीना हो गया। यानी उस नूर से जो आंखों के सामने जो हमारे स्क्लेरा कहलाता है, वो जो जल गया था उस नूर से, वो गिर गया, वो छिलके गिर गए। उस रोशनी के सबब से जो हमारी आंख के सामने जो पर्दा है उसमें से छिलके गिर गए और नए छिलके पीछे से आ गए, नई स्क्रीन उसकी आंखों के सामने आ गई जिससे वो देख सकता था। और लिखा और वो बीना हो गया और उठकर बपतिस्मा लिया, फिर कुछ खाकर ताकत पाई। <clears throat> अजीजों, अमाल की किताब में बहुत सारे मोजिज़ात लिखे हैं, बहुत सारे मोजिज़ात, मगर मेरी नज़र में और उन तमाम खुदा के खादमों की नज़र में जो खुदा को सचमुच प्यार करते और उसकी खिदमत में लगे हुए हैं, साउल की तब्दीली से बड़ा मोजिज़ा कोई नहीं है। जी हाँ अजीज़ो, साउल की तब्दीली के मुताबिक जो है इससे बड़ा मोजिज़ा और कोई नहीं है, क्योंकि बाकी सारे मोजिज़े जो हैं वो वक्ती थे, लेकिन ये दायमी मोजिज़ा है, ये परमानेंट मोजिज़ा था। जिन जिनको हाथ पांव मिले थे वो चले फिरे, लेकिन फिर दुनिया में नहीं रहे। जो मुर्दे जिंदा हुए वो फिर दुनिया में नहीं रहे, दोबारा मरना पड़ा उन्हें। लेकिन साउल की बदली हुई जिंदगी वापस खुदा से दूर नहीं गई, वो दायमी और अब्दी हो गई। कितनी खूबसूरत बात है। एक सताने वाला जिसका नाम ही सताने वाला है, बर्बाद करने वाला जिसका नाम है, उस बर्बाद करने वाले को खुदा लेता है और अपने नाम की खातिर इस्तेमाल करने के लिए रख लेता है। यानी ऐसी चीज जिससे लोग दूर भागते थे, यानी मुकद्दसीन भी उससे दूर भागते थे, उन्हें उस उन उनमें से खुदावंद ने उस उसको साउल को ले लिया और उसे अपने काम पर लगा लिया। सो अजीज़ो, जितने भी मोजज़ात दर्ज हैं अमाल की किताब में, ये सबसे बड़ा मोजज़ा है। हमारा खुदा जो अमन का खुदा है, हमारा खुदा जो मोहब्बत का खुदा है, हमारा खुदा जो गुनाह माफ़ करने की कुदरत रखता है, वो आज भी साउल जैसी तबीयत रखने वाले और मसीहत को सताने वालों पर ज़ाहिर होकर उनकी ज़िंदगियाँ बदल रहा है, उनकी ज़िंदगियाँ बदल रहा है। अजीज़ो, खुदा ने मसीह Yesu की सूरत में इस दुनिया में आके आपके और मेरे लिए उस मुकद्दस जिस्म में जिसमें कोई गुनाह नहीं था, कुर्बान होकर और अपनी जान देकर सलीब पर आपके लिए और मेरे लिए लहू बहाकर आपके और मेरे गुनाहों की माफ़ी का बंदोबस्त कर दिया, क्योंकि बगैर खून बहाए माफ़ी नहीं। और शरीयत के मानने वाले इस बात को अच्छी तरह जानते हैं। इसीलिए बनी इसराइली आज भी बैल, बकरे, बछड़े इसकी कुर्बानी करते हैं, और जो दूसरे मज़ाहिब के लोग हैं वो भी सदका देते हैं अपने गुनाहों का कफ़ारा देने के लिए, और जो और लोग हैं वो बलि चढ़ाते हैं अपने गलतियों की माफ़ी के लिए। लेकिन आपके और मेरे लिए खुदावंद खुद उस कामिल बदन को लिए हुए आ गया और सलीब पर अपनी जान देकर उसने आपके और मेरे गुनाहों को माफ़ कर दिया, उन सारी ख़ताओं को मिटा डाला, उन सारे गुनाहों को धो डाला जिसके लिए आप और मैं उसके हुजूर अकाउंटेबल थे। ये काम बंद नहीं हो गया, ये आज भी जारी है, ये आज भी जारी है। और क्योंकि खुदा मोहब्बत करने वाला खुदा है, इसलिए आपको और मुझे मोहब्बत का सबक देकर गया है। आज भी साउल जैसी तबीयत रखने वाले मजहबी जुनूनी जो हैं वो कलीसिया को सताते हैं, वो कलीसिया पर जुल्म ढाते हैं। और इब्तदाई कलीसिया में और आज के कलीसिया में फ़र्क ये है अजीज़ों कि उन्होंने ईंट का जवाब पत्थर से भी नहीं दिया, बल्कि वो क्या करते थे, ना तलवार के बदले तलवार चलाते थे, बल्कि जब कलीसिया पर जुल्म बढ़ता था तो सब लोग एक दिल और जान होकर, बदिलो जान, यक दिल होकर उनके लिए जो सताए जा रहे थे दुआ करते थे, और उनकी दुआओं के सबब से खुदा का मोजज़ा हो जाता था और वो लोग ना सिर्फ बच जाते थे बल्कि दूसरे लोग उनके सबब से बच जाते थे, ईमान ले आते थे दूसरे लोग खुदा उनकी कुदरत पर और उसके मोजज़ात पर और Yesu नाम पर। जुल्म करने वाले सरबराहान ममलकत भी थे, सताने वाले मजहबी लीडर भी थे, सताने वाले वो भी थे जो Yesu का दीदार जिन्होंने पाया, उनके पीछे पीछे चलते थे उस जिस्मानी बदन में जब उसे देखा। लेकिन अजीज़ों, वो ये नहीं जानते थे कि Yesu मसीह आज, कल और अब तक यकसा है। Yesu मसीह कल, आज और अब तक यकसा है, वो बदला नहीं। वो कल भी मोजज़े करता था, वो कल भी दुखियों को बचाता था, वो कल भी मुहैया करता था, <clears throat> वो कल भी दो रोटियों को और पांच मछली, दो मछली और पांच रोटियों को पांच हजार को खिला सकता था। आज भी वो ऐसे ही मोजज़े करता है, आज भी वो मुर्दे जिंदा करता है, आज भी वो तकलीफों से रिहाई बख्शता है। लेकिन उसके पास ईमान के साथ आने की ज़रूरत है। <coughs> एक्सक्यूज मी, आप अगर इस बात पर ईमान रखें, आज इस बात का इकरार करें कि आप गुनाहगार हैं, अगर आप इस बात को माने कि आपसे गलतियां हुई हैं और Yesu के नाम का इकरार करें और इस बात का इकरार करें कि तू मेरी खातिर आया, सलीब पर अपनी जान दी, मौत और कब्र पर फतह पाकर जिंदा हो गया और आप आसमान पर बैठा है, इसलिए तू मुझे निजात दे दे, तो वो आज आपके सारे गुनाहों को माफ़ कर सकता है। जैसे साउल की ज़िंदगी बदल गई थी, सताने वाला वाला था, बर्बाद करने वाला था और वो खिदमत करने लगा। आपको शैतान सता रहा है, आपकी ज़िंदगी में शैतान ऐसे काम आपसे करवा रहा है जो आप करना नहीं चाहते, क्योंकि आप कैद में हैं। आपकी आंखों को इस शैतान ने अंधा किया हुआ है। ज़रूरत इस बात की है कि Yesu के पास आ जाए। वो आपकी रूहानी आंखों को खोलना चाहता है। वो आपको प्यार करता है। वो आपको आगे लेके चलना चाहता है और वो आपको अपने साथ रखने के लिए जगह तैयार कर रहा है, ताकि हमेशा हमेशा की ज़िंदगी में उसके साथ रहें। अजीज़ो, दुनिया के किसी लीडर ने, किसी नबी ने, किसी भी ईश्वर या भगवान ने ये वादा नहीं कहा, किया है कि मैं जाता हूं ताकि तुम्हारे लिए जगह तैयार करूं, कि फिर आकर तुम्हें अपने साथ ले लूं, ताकि जहां मैं हूं तुम भी हो। ये सिर्फ Yesu ने ही वादा किया है और बाकी सारे अंबिया, सारे जो भगवान हैं, वो लोगों को सीधा रास्ता बताते रहते हैं, लेकिन Yesu फ़कत एक ऐसी हस्ती है जिसने कहा, राह, हक और ज़िंदगी मैं हूँ, कोई मेरे वसीले के बगैर बाप के पास नहीं आ सकता। क्या आप चाहते हैं बाप के पास आना? आज मौका है। जी हाँ, अपनी ज़िंदगी पर गौर करें। हो सकता है आप कलीसिया के सताने वालों में से हों। हो सकता है आप कलीसिया में रहकर कलीसिया के लिए तकलीफ का बायस बने हों, अपने कामों के सबब से कलीसिया की बदनामी का सबब बने हों, अपने माँ बाप, बहन भाइयों की बदनामी का और शर्मिंदगी का बायस बने हों। Yesu आपसे शर्मिंदा नहीं है, वो आपको बुला रहा है। आप उसके पास आ जाएं, क्योंकि साउल ने जब उसे पहचान लिया, फिर उसने कुछ और याद नहीं किया। साउल झुक गया, तीन दिन रोजे और दुआ में झुक गया और खुदा ने किसी को भेज दिया। आज आपके लिए भी खुदा ने मुझे भेजा है कि आप तक इस खुशखबरी के पैगाम को पहुंचा दूं। अगर आप चाहते हैं तो मैं आपके लिए दुआ करता हूं। अपने सरों को झुकाएं और मेरे साथ दुआ करें। खुदावंद, तू जो आसमानों में रहने वाला है, लाखों लाख फरिश्ते तेरे हुजूर कुदूस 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 पुकारते हैं।
और खुदावंद उन्होंने अपनी आँखें जो बिल्कुल तेरे नज़दीक हैं, ऐसे फरिश्तों ने अपनी आँखें और पाँव ढक रखे हैं अपने परों से ताकि तुझे तेरा तेरी तजल्ली उन पर ना पड़े। खुदावंद तो ऐसी जगह पर हम जैसे गुनाहगारों को ले जाकर रखना चाहता है ताकि हम रोज़ तुझे रूबरू देख सकें और तुझसे बातें कर सकें और तेरी हुजूरी को महसूस कर सकें। तो ज़िंदा खुदा तेरे पास आते हैं। हम मानते हैं कि हम गुनाहगार हैं, हम मानते हैं कि हमसे गलतियाँ हुई हैं, हम मानते हैं कि हमारी ज़िंदगी ऐसी नहीं कि जिस पर हम फ़ख्र कर सकें। ये तेरा फजल है, ये तेरा रहम है कि तू हमें उठाए फिरता है, माफ़ कर देता है, कबूल कर लेता है। तेरा शुक्र हो खुदावंद, क्योंकि तेरी हम जितनी भी तारीफ़ करें वो कम है। ख़ास तौर पर तेरे इस इस अदा के लिए, इस एक्ट के लिए खुदावंद, कि तूने खुद बेटे की सूरत में आके मेरे और हम सब के गुनाहों के लिए अपनी जान को बलिदान कर दिया, ताकि हम निजात पाकर इस काबिल हो सकें कि तेरे साथ रह सकें। तेरी इस कुर्बानी के लिए हम तेरा शुक्र करते हैं। जितने सर तेरे हजूर झुके हुए हैं उन सब के गुनाहों को माफ़ कर। हर तरह की बीमारी को खुदावंद अपने Yesu नाम से दूर कर दे, क्योंकि तेरे नाम में कुदरत है, तेरे लहू में शिफा है, तेरे ज़ख्मों में शिफा है खुदावंद, क्योंकि तेरे कलाम में लिखा है कि तेरे मार खाने से हमने शिफा पाई और तेरे लहू बहाने से निजात। खुदावंद आज तू इन सारे झुके हुए लोगों पर अपना फजल कर दे, उन्हें शिफा भी दे दे और निजात भी दे दे खुदा, ताकि वो किसी और देवी देवताओं और खुदाओं के पास ना जाएँ, बल्कि सिर्फ और सिर्फ तुझ पर निगाह करें। जी हाँ, यहोवा राफ़ा पर निगाह करें, Yesu नासरी पर निगाह करें, सूली पर निगाह करें, खाली कब्र पर निगाह करें और इस काबिल हो जाएँ कि वो तुझ जिंदा को जिंदा को मानने वाले हों और तेरे पीछे चलने वाले हों। Yesu नासरी आज के कलाम को बाबरकत ठहराना और हमारी ज़िंदगियों को भी पौलुस जैसी ज़िंदगी बनाना, उस साउल जैसी ज़िंदगी बनाना जिस तब्दीली के बाद तेरा खादम बन गया, और हमें अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करना। Yesu मसीह नासरी के नाम से, आमीन।